नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट syllabus यानी पाठ्यक्रम के ऊपर, सो कि आपके PhD के एडमिशन के रिटन टेस्ट का है और सब्जेक्ट है आपका ECONOMICS यानी कि अर्थशास्त्र। तो हमारे चैनल के माध्यम से कुछ छात्रों का डिमांड था कि हम इस सब्जेक्ट का SYLLABUS अवेलेबल कराएँ, तो आज की वीडियो में हम इस सब्जेक्ट का SYLLABUS आपके लिए लेके आए हैं। तो आपको हम बता दें कि इंडिया में जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं उसके अंदर जो PhD, PhD का एडमिशन का जो प्रोसेस होता है, उनमें जो आपके टेस्ट का SYLLABUS होता है वो देखा जाए तो 90% सेम ही होते हैं, 10% ही डिफरेंस होते हैं अदर देखा जाए यूनिवर्सिटी के बीच में। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि आपका जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें दो पार्ट होते हैं। पहला आपका पार्ट होता है वो रिसर्च मेथोडोलॉजी के ऊपर बेस्ड होता है एंड सेकेंड पार्ट होता है वो आपके पीजी के सब्जेक्ट के ऊपर बेस्ड होता है। जैसे मान लीजिए फर्स्ट आपका पार्ट हो गया यहाँ पे रिसर्च मेथोडोलॉजी एंड सेकेंड आपका पार्ट हो गया ECONOMICS। तो 50-50% का रेशियो होता है क्वेश्चन का आपके पेपर में। 50% क्वेश्चन आपके रिसर्च से आते हैं एंड 50% आपके अर्थशास्त्र से आते हैं। तो ये आपका रेशियो रहता है क्वेश्चन पूछे जाने का। तो रिसर्च में अगर बात किया जाए तो रिसर्च में आपको क्या पढ़ना है याद कर लीजिए जो हम आपको बता रहे हैं। अगर आपको साइंटिफिक रिसर्च क्या है ये सही से पता है तो आपका बेहतर रहेगा ENTRANCE EXAMINATION। Second, research problem क्या है ये आपको सही से जानना है। टाइप ऑफ रिसर्च क्या है, कितने रिसर्च के प्रकार हैं उनके बारे में आपको जानकारी रखनी है। वेरिएबल्स क्या हैं, आपके कौन-कौन से टाइप के वेरिएबल होते हैं, आपके क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव आपके रिसर्च के बीच में क्या डिफरेंस है, कौन-कौन से आपके गुणात्मक रिसर्च हैं, कौन-कौन से मात्रात्मक रिसर्च हैं, ये आपको सही से जानना है। उसके अलावा आपका हाइपोथेसिस क्या है, हाइपोथेसिस टेस्टिंग कैसे करनी है, आपका एक्सपेरिमेंटल और नॉन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कौन-कौन से होते हैं, रिसर्च डिज़ाइन कौन-कौन से होते हैं, आपको याद रखना है, पढ़ना है इसके बारे में। डाटा कलेक्शन के टूल्स कौन-कौन से होते हैं ये आपको याद रखना है। सैम्पलिंग का कौन-कौन सा प्रोसेस है, कौन-कौन से टाइप के सैम्पलिंग होते हैं ये आपको स्टडी में लेना है। मेजरमेंट के कौन-कौन से टाइप हैं, मेजरमेंट कौन से हैं ये आपको स्टडी करना है। रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ईटीसी आपको पढ़ना है। स्केलिंग टेक्निक आपको पढ़नी है। उसके अलावा टेस्ट जो होते हैं साइंटिफिक रिसर्च के वो आपको पूरा का पूरा देखना है। आपके पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक जो, अ, टेस्ट होते हैं उनके बारे में आपको जानकारी लेनी है। एंड आपको देखा जाए तो डिजर्टेशन राइटिंग के जो प्रोसेस होते हैं उसको भी आपको जानना है। उसके अलावा आपके रिसर्च के जो स्टेप्स हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी रखना है। तो हम सबसे पहले आपको बता दिए ये रिसर्च मेथोडोलॉजी है।
इसके अंतर्गत देखेंगे तो ये सभी चीज़ें आपकी आ जाती हैं, इन सभी चीज़ों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो अब चलते हैं आपके syllabus के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए आपके ECONOMICS की यहाँ पे बात हो रही है, रिसर्च मेथोडोलॉजी के ऊपर हमने कुछ बात की। अब देखिए यहाँ पे जो आपका ECONOMICS का यहाँ पे ENTRANCE के टेस्ट का जो SYLLABUS है, यहाँ पे मॉड्यूल है micro ECONOMICS, macro ECONOMICS, development and plan planning है, आपका मैथमेटिकल एंड स्टैटिस्टिकल मेथड्स है, आपका पब्लिक फाइनेंस है, इंटरनेशनल ECONOMICS है, मनी बैंकिंग एंड फाइनेंस है, इन्वायरमेंटल ECONOMICS है, आपका emerging issue in Indian economy, poverty and income distribution आपका, फिर है एग्रीकल्चरल ECONOMICS। तो ये आपके हो गए, देखा जाए तो मॉड्यूल टेन मॉड्यूल यहाँ पे दिए गए हैं और सबके बारे में अब हम आगे देखेंगे कि इस मॉड्यूल के अंतर्गत कौन-कौन से सब टॉपिक दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपका माइक्रो ECONOMICS एनालिसिस है। तो इसके अंतर्गत देखिए ये जितनी भी आपके टॉपिक दिए गए हैं, ठीक है, इसको आपको क्या करना है, स्टडी करना है, जितने भी टॉपिक हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग इन सबको अपने स्टडी में लेते हैं तो फिर आपका एग्जाम बेहतर जाएगा। या कहा जाए तो जितना यहाँ पे दिया गया है, अगर टेन मॉड्यूल है तो टेन मॉड्यूल में सेवन मॉड्यूल भी अगर अच्छे तरीके से आप कवर कर लेते हैं तो भी आपका एग्जाम अच्छे से हो जाएगा, रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे, इंटरव्यू फेस करेंगे, एडमिशन हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया आपका फर्स्ट मॉड्यूल। अब देखिए सेकेंड मॉड्यूल है आपका मैक्रो ECONOMICS, जिसमें क्लासिकल अप्रोच, इम्प्लीकेशन, ईटीसी जितने भी हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। थर्ड मॉड्यूल आपका है यहाँ पे development and planning, sustainable development, various measure of economic development, human development index, capability, approach to development. तो यहाँ पे देखिए सभी आपके सब टॉपिक यहाँ पे दिए गए हैं इस मॉड्यूल के अंतर्गत। अब चौथा मॉड्यूल आपका यहाँ पे है, ये देख लीजिए, mathematical and statistical methods, linear and non linear functions and their applications, difference, देखिए integral calculus in consumer behaviour, ये देखिए यहाँ पे टेस्ट भी दिए गए हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग के, ये भी देखिए यहाँ पे हमने जो रिसर्च मेथोडोलॉजी की बात की उसमें ये सब चीज़ें आ जाती हैं आपके। अब चलते हैं आपके मॉड्यूल फाइव के ऊपर जो है पब्लिक ECONOMICS।
देखिए यहाँ पे economic function of model government, role of government in economic planning and market governance, welfare, आपका foundations, budget, type of budgets. तो ये आपके हो गए मॉड्यूल आपका देख लीजिए फाइव के अंतर्गत। अब मॉड्यूल आपका सिक्स इंटरनेशनल ECONOMICS, यहाँ पे देख लीजिए, जितने भी यहाँ पे सब टॉपिक हैं देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद इसको पढ़ सकते हैं। और आपको हम बता दें कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे देंगे, वहाँ से ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। मॉड्यूल सिक्स है आपका मनी बैंकिंग एंड फाइनेंस। ये अब देखिए यहाँ पे सब टॉपिक हैं, इसको आप लोग कवर करिएगा अपने स्टडी में, हंड्रेड परसेंट आपका देखा जाए तो PhD का ENTRANCE EXAM क्रैक हो जाए। अब यहाँ पे देखिए इन्वायरमेंट ECONOMICS मॉड्यूल आपका एट है, जितने भी यहाँ पे सब टॉपिक है आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, स्टडी में लीजिए। आपका मॉड्यूल नाइन है emerging issue in the Indian economy, poverty and income distribution, national income accounting, जिसमें आपका trends and major issues, performance and different sectors, problems of poverty, unemployment, migration, inflation and environment, economic reforms in India. तो ये सब आपका सब टॉपिक्स में आ जाता है। अब आपका लास्ट सो देखा जाए एग्रीकल्चरल ECONOMICS, इसके अंतर्गत देखा जाए ये आपके सब टॉपिक यहाँ पे एग्रीकल्चर एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आपका farming system, theory and agriculture development, law of refer returns, production function, ठीक है। तो ये आपके हो गए यहाँ पे टेन मॉड्यूल्स, ठीक। तो आपको हम दिखा दे रहे हैं और एक SYLLABUS जो है वो आपका पूरा का पूरा जो है रिसर्च मेथोडोलॉजी के उसमें टॉपिक्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे PhD ECONOMICS का SYLLABUS यहाँ पे पार्ट वन में देखेंगे तो ये आपका यूनिट अगर वन देखेंगे तो रिसर्च से जुड़े हुए जो क्वेश्चन है, सॉरी टॉपिक है, वो यहाँ पे रखे गए हैं। आपका रिसर्च डिज़ाइन क्या है, नीड ऑफ रिसर्च डिज़ाइन क्या है, features of good research design क्या है, basic principle of experimental research design, case study, problem and limitation, planning and implementing, research project planning, research project problem formulation, ये सब देखिए यहाँ पे है। आपका यूनिट टू है जो डेटा कलेक्शन से जुड़ा हुआ है, आपका डेटा कलेक्शन, आपका प्रॉब्लम इन डाटा कलेक्शन, तो पूरा का पूरा यहाँ पे जो टॉपिक है ये देख लीजिए। फिर आपका यूनिट थ्री है, यहाँ पे analysis of data measurement and analysis, central tendency, dispersion, आपका डिस्पर्शन, स्क्यूनेस एंड कोर्टोसिस, यहाँ पे थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन है नॉर्मल, आपका बाई नॉर्मल, तो ये देख लीजिए। फिर आपका यूनिट फोर है, इसको देख लीजिए, यूनिट फाइव है, इसको देख लीजिए। तो ये आप अगर टॉपिक कवर करते हैं तो बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा, आपके PhD के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, और इससे जुड़ा हुआ कोई भी आपको क्वेश्चन पूछना होगा आप हंड्रेड परसेंट बिना निसंकोच आप कमेंट करिएगा। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं तब तक thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।